हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel movies memories. आज हम बात करेंगे अमृतसर जामनगर एक्सप्रेस के बारे में और गूगल मैप में देखेंगे कि कंस्ट्रक्शन किस किस लोकेशन पर हुआ है और किस किस पर नहीं हुआ। मेनली हम इसमें पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के हनुमानगढ़ की बात करेंगे। यह एक्सप्रेस वे वैसे चार राज्यों से होकर गुजरेगा। इस एक्सप्रेस वे की लंबाई बारह सौ सत्तावन किलोमीटर है। यह एक्सप्रेस वे ग्रीन फील्ड और ब्राउन फील्ड दोनों होगा और बन जाने के बाद इस एक्सप्रेसवे का नंबर होगा नेशनल हाईवे सात सौ चौपन के। पंजाब में ये टिब्बा गांव जो कि कपूरथला में पड़ता है, वहाँ से शुरू होगा और फिर संगत कलां बठिंडा तक जाएगा। एक्सप्रेसवे का ये हिस्सा छः लेन का होगा और एक्सेस कंट्रोल और ग्रीन फील्ड होगा। पहले योजना थी कि इस एक सौ छियानवे किलोमीटर लंबे हिस्से को नेशनल हाईवे चौपन को अपग्रेड करके ब्राउन फील्ड का रूप दे दिया जाए, पर 2020 में फैसला लिया गया कि ये हिस्सा ग्रीन फील्ड होगा। ये, ये सुल्तानपुर लोधी, ये मोगा के पास से होकर भी गुजरेगा। फिर ये बठिंडा ज़िले के पास संगत कला एक गांव पड़ता है जो कि नेशनल हाईवे चौपन पर पड़ता है। संगत कला से गांव चौटाला जो कि सिरसा में पड़ता है, है वहाँ तक इस एक्सप्रेसवे को फोर लेन रखा जाएगा और ब्राउन फील्ड रखा जाएगा। नेशनल हाईवे चौपन को ही अपग्रेड कर देंगे। इस एक्सप्रेसवे के पांच सेक्शन ग्रीन फील्ड हैं और तीन ब्राउन फील्ड, जिसमें से एक पंजाब में ब्राउन फील्ड। अभी यहाँ पे चौटाला गांव के पास कुछ कंस्ट्रक्शन हुआ है, गूगल मैप में दिखाई दे रहा है। फिर यहाँ से ये यहाँ से संगरिया भी नज़दीक पड़ता है। पंजाब में लैंड एक्विजिशन की प्रॉब्लम की वजह से वहाँ पे इतना कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ जितना कि राजस्थान और गुजरात और हरियाणा में हुआ है। राजस्थान में एक्सप्रेसवे के पांच सेक्शन ग्रीन फील्ड हैं। मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड 102 को क्रॉस करेगा, फिर राजस्थान में एंटर कर जाएगा। फिर यहाँ पे सत्रह एम के एस, फिर मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड 89 को क्रॉस करेगा जो कि हनुमानगढ़ ज़िले को टीबी शहर से जोड़ेगा। फिर ये हनुमानगढ़ के जस्ट बगल से निकलेगा। ये फिर एक और मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड को क्रॉस करेगा। फिर ये स्टेट हाईवे सात को क्रॉस करेगा जो हनुमानगढ़ ज़िले को रावतसर शहर से जोड़ता है। फिर यहाँ तक इसका कंस्ट्रक्शन हुआ है। Thank you for watching.